हेलो एब्रिवन बल्कम बेक पुम्हें चनल आज हम बनाएंगे दुबई की वाइरल कुनाफा चोकलेट इसके लिए हमें सवई को रोस्ट करना है हमने हाफ टीजपून बटर में सवई को अच्छे से रोस्ट कर लेंगे महिन वाली सेवई ज़्यादे अच्छी हैं था होगया है और में इसका कल्रोड हो गया या हमारी सेवई अच्छे से घुन गई है अब हम सेवई को साइड में रख कर लेंगे हम चौकलाट को मैल्ट करेंगे इसलिएएव reciprocal मैल्क दीए फालार 秒स्ट करना है में दार्क और बाइट कमपाउंड की जगे हमने मिल्क चॉकलेट ली है इसको भी हम अच्छे से मेल्ट कर लेंगे हमने डार कमपाउंड को कट कर लिया है अगर चॉकलेट हमें कम लगे की तो बाद में हम चॉकलेट को और ले लेंगे अब हम इधर पिष्टा को पीस लेंगे हमें पिष्टा को दरदरा ही पीसना है हमने इसमें वन फोर्थ का पिष्टा लिये है थोड़े से पिष्टा को हम कट करकर रख देंगे और बाकी पिष्टा को हम इसमें ग्राइंड कर लेंगे हमने पिस्ता को ग्राइंड कर लिया है इसमें हम वन ड्रॉप ग्रीन फूट कलर एड़ करेंगे यह ऑप्शन है अगर आप ना करना चाहें तो आप इसके भी कर सकते हैं और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब हम बाइट चोकलेट को भी मेल्ट कर लेंगे इसको भी हम गरम पानी पर ही मेल्ट करेंगे डाग कमपाउड और बाइट कमपाउड को हम डवल बाइट के मदद से मेल्ट कर लेंगे और अगर हमें बाइट कमपाउड और जरत होगी तो हम उसको और मेल्ट कर लेंगे आप कितनी बड़ी चॉकलेट बना रहे हैं यह आपके उपर है इसलिए चॉकलेट के कौांटिटी आप अपने हिसाब से रख सकते हैं हमने इसको अच्छे से तोड़ लिया है अब हम चॉकलेट को सेट करने के लिए मोल्ड ले लेंगे इसमें हमें एक सिलिकॉन का मोल्ड लिया है और एक हमने घर से ही बिस्कुट का मोल्ड लिया है जो सिलिकॉन का मोल्ड लिए इसमें थोड़ा डीप कम है इसलिए इसमें कैबिटी थोड़ी कम है इसलिए हम घर वाली मोल्ड में चॉकलेट को सेट करेंगे मैं और हम चौकलेट की फिलिंग त्याइट करेंगे अध्यवेट क्षीप्रें इसको एचनीी और थोड़ाइट करेंग तो मॉल्ट में डिजाइट सक त्याहिए में गोवन डिख़णा है जाथ हम सवेट में अटिकंद इसके अधर कम होगी तो थोड़ाइट को हम all melt करके इसमें mix कर लेंगे और हम बन टेबल स्पून इसमें condensed milk add करेंगे और सबको अच्छे से mix कर लेंगे और इसमें हम जो हमने पिश्टा कट किये तो इसको भी इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब हमारी फिलिंग बनकर तयार हो गई है और अब हम मोल्ड में चॉकलेट को सेट कर लेंगे अब हमने डाक चॉकलेट लिए है इसको हम मोल्ड में अच्छी तरह है कोट कर लेंगे और इसको अच्छे से मोल्ड में फैला लेंगे और साइडो को भी हमें अच्छे से कवर करना है जिससे हमारी चॉकलेट अच्छे से बनकर तयार हो साइडो में हच्छे से में चॉकलेट को लगाना है अगर आपको लेयर थोड़ी सी ठिल लगे तो आप इसको बाद में सेट करकर चॉकलेट की साइडों को दुबारा ही चॉकलेट से कोट कर दें हमने इसको एक ही बार चॉकलेट से कोट किया था और इसको हम अच्छे से फ्रिज में सैट होने के लिए रख देंगे हमने साइड़ों में चॉकलेट को अच्छे से कोट कर दिया है और अब हम इसको फ्रिज में रख देंगे और अब हमारे मोल्ड में चॉकलेट अच्छे से सैट हो गई है आप इसको देख सकते हैं हमने टच करके चेक कर लिया है ये चॉकलेट अच्छे से सैट हो गई है अब हम इसमें फिलिंग फिल करेंगे फिलिंग आप अपने हिसाब से फिल कर सकते हैं बस हमारी चॉकलेट अच्छे से सेट हो जाए उसके बाद हम इसमें फिलिंग फिल कर लेंगे और हमने फिलिंग को भी चारो तरफ अच्छे से फिल कर लिया है औरWhy यह सारी फिल्ण एक ही चॉकल्ट में फिल हो गई है अब जो हमने फिल न भई है उसके ओपर हम चॉकलेट को फिल करेंगे अ और उपर से पूरी चॉकलेट हम कबर कर देंगे और विदा विद्ध ne सेट होने के लिए रख देंगे हमें इसको अच्छे से ही फिल करना है और सेट करने के बाद इसको हम आपको दिखाते हैं और थोड़ी सी चॉकलेट से हम इस पर डिजाइन कर लेंगे जो हमने थोड़ी सी वाइट चॉकलेट हमने अलग से बचा कर रखी उसको भी हम इस पर डिजाइन कर देंगे जिससे हमारी चॉकलेट अच्छे से डेकोडेट भी हो जाएगी और अच्छी भी लगेगी और अब चॉकलेट को हम फ्रिज में सैट होने के लिए रख देंगे और अब हमारी चॉकलेट अच्छे से सैट हो गई है अब इसको डी मोल्ड करेंगे पहले हम साइट को थोड़ा लूस करेंगे उसके बाद हम चॉकलेट को डी मोल्ड कर लेंगे हमने अच्छे से चॉकलेट को मोल्ड से बाहर निकाल लिया है हम इसको अच्छे से फिनिशिंग देंगे और अब हमारी वायरल दुबई की कुनाफा चॉकलेट बनकर तयार है देखे फैंड्स कितनी अच्छी बनकर तयार हुई है और हमारी बहुती टेस्टी चॉकलेट बनकर तयार है और अब हम आपको चॉकलेट को तोड़कर दिखाते हैं अगर आपको चॉकलेट की रहस्पर पसंद आई है तो आप मेरे वीडियो को लाइक करें शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें कि देखिए फ्रेंड्स कितनी बढ़िया फिलिंग से अंदर से फिले और हमारी चॉकलेट की कोटिंग भी बहुत अच्छी है करेंगे एंदर की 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 बढ़िया झाut 없이 पसंदे है कूले वीडियो है इस की की बढ़ियो है ओ करेंगग पन् झाल